ये आपके लिए समझना मुश्किल नहीं। अब इस केस के सामने और इस मूवी के सामने आते लोगों में भगदड़ मच गई। वो भगदड़ ये मची कि उनको समझ आने लगा कि श्री कृष्णा का चरित्र भी कुछ मिलता जुलता है, क्योंकि इस मूवी के अंदर महाराज का जो चित्र है, महाराज की जो अपीयरेंस है, वो डिट्टो श्री कृष्णा से मिलती जुलती है, डिट्टो। ओए होए होए, क्यों ना आपको थोड़ा सा विजिट करवाऊं, रुकिएगा जरा, कुछ चीजें आपको दिखाता हूं मैं, साथ रहिएगा, कुछ चीजें आपको दिखाता चलता हूं ताकि आपको चीजों की समझ आ सके। ऐसे आपको समझ नहीं आएगी सर, ऐसे नहीं आएगी, आपको दिखाना पड़ेगा लाइव, लाइव आपको चरण सेवा फिर दिखानी ही पड़ेगी। आ ਮੈਨੂੰ कॉपीराइट ਠੁੱਕ ਜਾਵੇ ਭਾਵੇਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਵਿਖਾਵਾਂ ਨਾ, क्योंकि भाई हम दिखाते हैं जेन्युइन चीजें, इनके तरह धोखेबाज नहीं है हम। आजा भाई आजा, आजा भाई, तू भी आजा, तू भी आजा, तू भी आजा। हम्म, देखें जी, मैंने आपको ये चीज बताई थी कि आ, इसके ऊपर पाबंदी लगने के पीछे जो भारी रीजन मुझे समझ आ सकती है वो श्री कृष्णा की जो कॉपी की गई है इस मूवी के अंदर वो वो है, ठीक है जी। और वो मैं आपको दिखाता हूं कैसे, ठीक है जी, कैसे कॉपी की गई है, किन जगहों के अंदर। चलें कोई नहीं, ये देखें जी, चरण सेवा का आगाज हुआ चाहता है आपकी स्क्रीन पर। महाराज श्री कृष्णा के अवतार का और श्री कृष्णा जी के जनाब फेस का आप आनंद ले लीजिए आपकी स्क्रीन के ऊपर, ठीक है जी। करते करते बात पहुंची यहां तक।
ये देखें, इस वजह से ये श्री कृष्णा की लुक आपको नजर आ रही है। बाल उसी तरह जूड़ा बांधा गया है जिस तरह श्री कृष्णा बांधा करते थे, बिल्कुल उसी तरह जूड़ा है जिस तरह श्री कृष्णा बांधते थे। अब आपने एक चीज समझनी है, ये मूवी इसलिए लीथल हो गई है और चाहे इसके ऊपर सेंसरशिप, इस पर पाबंदी लगी कि इसको थिएटर रिलीज नहीं दिया जाए, ठीक है, थिएटर रिलीज इस मूवी को नहीं दिया गया, मगर यहां एक मसला पड़ गया। वो मसला ये था कि इस मूवी के अंदर जो शख्स आया ना इस मूवी के अंदर, वो शख्स जो लीडिंग रोल कर रहा है कृष्णदास मूलजी का, वो निकला आमिर खान का बेटा। अब आमिर खान चूंकि एक बहुत बड़ा बॉलीवुड का स्टार है इंटरनेशनली, और उस बॉलीवुड के स्टार का जो बेटा है जुनैद खान, लोग उसका डेब्यू देखने के लिए जरूर आते हैं। <laughs> अब, अब इससे रोक नहीं सकते थे। जुनैद खान इसका नाम है, इसका डेब्यू था। आपको पता है जितने बड़े-बड़े सुपरस्टार्स हैं उनका डेब्यू देखने के लिए लोग जरूर मूवी देखते हैं कि पता तो चले कि क्या नेपोटिज्म हुआ है या जेन्युइन कोई स्टार निकलकर सामने। आपको पता है बॉलीवुड की जो अपडेट्स लोग रखते हैं उनको पता है कि नेपोटिज्म के बड़े इल्जामात लगते हैं, कंगना की तरफ से लगता रहा और कई लोगों की तरफ से लगता रहा है। तो लोग देखना चाहते थे कहीं इसका मामला जनाब आलिया भट्ट की तरह या दूसरे तीसरे जो हैं, जो इनके नेपो किड्स जिनको बोला जाता है बॉलीवुड की टर्मिनोलॉजी में, तो नेपो किड तो नहीं निकल आया। बट ये मूवी जिसको जितना मर्जी वो छुपाना चाहते, जुनैद खान को जज करने वाले लोग इस मूवी को जरूर देख रहे हैं। यानी मैं बॉलीवुड की बात, मैं प्रमोट नहीं कर रहा ना मैं कह रहा हूं देखें, मगर मैं बता रहा हूं आपको कि बैकलैश क्या की चीज। बैकलैश ये चीज की कि जिस मूवी को सेंसर किया इस वजह से कि श्री कृष्णा से काफी ज्यादा मुमासलत मिल रही है। देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूं, आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको ये रथ नजर आ रहा है जिसमें श्री कृष्णा सवार हैं महाभारत की युद्ध भूमि के ऊपर। इस रथ के पीछे आपको एक छत्र नजर आ रहा है, अम्ब्रेला नजर आ रही है। डिट्टो यही रथ, डिट्टो यही रथ महाराज को लेकर सुप्रीम कोर्ट बॉम्बे पहुंचता है मूवी के अंदर। श्री कृष्णा से इतनी मुमासलत थी कि डिट्टो यही अम्ब्रेला, डिट्टो यही रथ, डिट्टो यही स्टाइल, वो महाराज जी जनाब उतरते हैं उस सुप्रीम कोर्ट के एंट्रेंस के अंदर, बाहर उतरते हैं।
इन्होंने अपनी तरफ से श्री कृष्णा के चरित्र से लोगों को अज्ञानी रखने के लिए इस मूवी को बैन किया थिएटर, थिएटर रिलीज में। उन्होंने उसको नेटफ्लिक्स के ऊपर डाल दिया। अब लोग भाग भाग कर नेटफ्लिक्स से देख रहे हैं जाके जुनैद खान के चक्कर में कि उसका डेब्यू हुआ है, नंबर वन। नंबर दो, उस चक्कर के अंदर उनको ये स्टोरी देखकर श्री कृष्णा, पुष्टि मार्ग और वैष्णव मत और सनातन धर्म की औकात पता चलती जा रही है कि सनातन धर्म के अंदर तो गंद ही बड़ा था, ये तो गंदो गंद हो गई है, गंदो गंद शास्त्रों के आधार पर जो मैंने बेस बताई। ये वो बेस बनती है आपकी स्क्रीन पर जिसमें चरण सेवा करती हुई उस लड़की को बंद कमरे के अंदर कैसे महाराज अपने बिस्तर पर बिठा लेते हैं। पहले उनको सीने से लगाना, उसको अपने साथ कंफर्टेबल करना, उस कंफ्यूज और बहकी हुई लड़की को, मजबूर लड़की को जो आप में भगवान का रूप देखती है, उसके साथ उन्होंने जनाब बिठाकर बेड के ऊपर झींगा लाला हुर्र और टपाटप करने का प्लान बना लिया। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस लड़की का जिसने किशोरी यानी कि कृष्णदास मूलजी की फियांसी का रोल अदा किया है, जो बाद में सुसाइड करती है, इस लड़की ने, हकीकत मैं आपको बता रहा हूं, इस लड़की ने खुद इंटरव्यू देते हुए कहा है कि मेरे लिए, मेरे लिए बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल ये रोल करना। कौन सा सीन जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, ये सीन और ये सीन आपकी स्क्रीन पर है। सॉरी बच्चे ना देखें प्लीज, बच्चे ना देखें, मैं इसको रोक रहा हूं, आपकी मेहरबानी। बच्चे इस स्ट्रीम को या फैमिलीज अगर देख रहे हैं तो प्लीज ना देखें, I am really sorry, मगर ये चीजें लोगों के सामने लाना जरूरी हैं, पब्लिक के सामने लाना ये चीजें जरूरी हैं, ठीक है जी। और कुछ और भी चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखनी है, आ, कुछ डिटेल है इस हवाले से, वो भी रखूंगा, तो पहले प्लीज आप लोग ना देखें, ठीक है जी। ये वो सीन है जिसमें दिखाया गया है कि महाराज कैसे उसको कंफर्टेबल करते हैं, और ये सीन है जब सेवा चल रही थी और बाकायदा लोग खड़े खिड़कियों से इस चीज को देख रहे थे, खड़े खिड़कियों से इस चीज को देख रहे थे, ये बाकायदा दिखाया गया है। इस सीन में भी आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से ये जो सीन है इसमें, अ, मुलजी के पीछे आप देखें दो लोग खिड़की से कैसे ठरकी, अ, बंदरों की तरह झांक कर खिड़की से इस चीज को देख रहे हैं। इसी तरीके से आप यहां से भी देख सकते हैं कि ये लोग बाकायदा झांक कर उस चरण सेवा का आनंद ले रहे थे। ये देखें जरा, हाथ जोड़े हुए हैं, दोनों ने हाथ जोड़े हैं। और यहाँ एक सीन है मूवी के अंदर, वो सीन ये है कि जैसे ही मूलजी को पता चलता है कि उसकी मंगेतर के साथ चरण सेवा के नाम पर धरन मेवा हो रहा है, तो वो दरवाजा तोड़ के अंदर घुसता है और शोर मचा देता है, किशोरी किशोरी क्या कर रही हो, किशोरी क्या कर रही हो। तो वो दोनों सीधे हो जाते हैं, महाराज और किशोरी उठ जाते हैं फटाफट। हाँ जी, उठ जाते हैं। जैसे ही वो उठते हैं तो ऊपर खिड़कियों में खड़े लोग, यानी महाराज को भी पता है, बहुत गंदा सीन है, महाराज को भी पता है, लड़की को भी पता है, उन बंदों को भी पता है कि इस बेड में जो हो रहा है वो पब्लिक को सबको पता है, पूरे गांव को पता है, सबको पता है। ऊपर खिड़की से खड़े होकर कहते हैं, मूलजी तुझे पाप लगेगा, तूने पूजा को भंड किया है, तूने हमारी आस्था को तोड़ा है, तूने धार्मिक कार्य को तोड़ा है। लो आप अंदाजा करें, कैन यू इमेजिन कि उसको यह कहा जा रहा है कि तूने धार्मिक कार्य के अंदर रुकावट डाली है, तूने धर्म भ्रष्ट कर दिया है कि स्व-, महाराज जी का खड़ा था हाथ और तूने जनाब अपनी चोंचनी बजा दी है, ये तूने गलत किया है। महाराज जी का हाथ पहले खड़ा था, तो रोला पड़ गया। एक मिनट दीजिएगा, कहानी के अगले हिस्से में लेके चलता हूं। ओ सॉरी, हाँ, तो ये चीज आपको पता चल गई। अब आपने समझना क्या होता है। मूलजी की मंगेतर चरण सेवा के नाम पर जब धरन मेवा कर ली जाती है, मूलजी की गैरत जागती है। मूलजी अपना संबंध अपनी उस प्रेमिका से तोड़ता है और उसको त्याग कर वापस चला जाता है। यहीं बस नहीं होती, वो लड़की बहुत कोशिश करती है कि किसी तरीके से माफी तलाफी करके वापस अपने मूलजी के पास आ जाए, मगर यहां से कहानी कुछ और रंग लेती है। हाँ हाँ, क्या बात, क्या बात। होता कुछ यूं है कि वो लड़की जो पहले अपने मंगेतर के पास जाना चाहती थी, वही जब मंगेतर उसको ठुकराता है तो महाराज के चरण में वापस आकर कहती है, अब आपने धरन मेवा तो ले लिया है, अब थोड़ा सा टेवा भी कीजिए और थोड़ा सा, अ, कुछ और भी कीजिए, अब मैं आपके बिना नहीं रह सकती हूं कि मैं किस घर जाऊंगी, मैं तो कहीं की नहीं रही। वो कहते हैं चलो कोई नहीं, मंगेतर ने अगर छोड़ दिया है हम किस लिए हैं, मंगेतर ने छोड़ दिया है तो महाराज जी कहते हैं हम किस लिए हैं, लोग दान पान करते हैं निछावर याशी करने के लिए, और क्या है।
अब क्या होता है आगे, वो लड़की को बंद कमरे के अंदर रखकर उसके साथ ठोका ठोकाई का सिलसिला जारी रखता है, मगर वहीं वो थोड़ी देर के लिए कहीं गायब होता है। याद रखना चाहिए कि महाराज जेजे की अपनी पत्नी भी है, जिस पत्नी को वो तसल्ली बख्श मामला कर चुका है और रज चुका है, लिहाजा उसको महारानियों की तरह रखा है और दूसरी रानियों की तरफ अब वो देख रहा है। हुआ कुछ यूं कि लड़की महाराज के बारे में एक सुबह पूछती है वो किधर हैं? उन्होंने कहा वो आरती उतार रहे हैं। उनको नहीं पता था कि वो आरती गुप्ता के साथ रंगरलियां उतार रहे हैं। वो लड़की महल में, हवेली में टहलने के लिए दाएं बाएं घूमती है। घूमते घुमाते एक कमरे में बाहर उनको जनाब चप्पल दिखाई देती है, जूता दिखाई देता है महाराज जी का। महाराज जी के उस जूते को सलामी पेश, इसको बोलते हैं चरण स्पर्श। याद रखें, चरण स्पर्श में और चरण सेवा में फर्क है। चरण स्पर्श इज टोटली समथिंग एल्स, पांव छूना, जैसे माता पिता के गुरु के लोग हिंदू पांव छूते हैं। चरण सेवा ये ठोका ठुकाई का प्लान होता था। अब होता कुछ यूं है कि जब वो उस चीज, उस कमरे के अंदर बातें सुनती है कि महाराज इसके अंदर मौजूद हैं, तो महाराज वही कॉपी पेस्ट ठरकी लोफर दिल फेंक जनाब छुछोरों की तरह, जिस तरह आजकल कई छुछोरे लोफर होते हैं, उस तरह महाराज श्री कृष्णा के जो स्वरूप हैं वो हर लड़की के ऊपर सेम पिकअप लाइंस ठोक रहे होते हैं। जानू आप कह दो तो चांद तोड़ लाऊं, हाँ तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा, सोलह सत्रह सितारे सात तोड़ लाऊंगा, वाह तेरे खाला जी का घर है तोड़ लाऊंगा, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਅੰਬ ਚੂਪਾਂਗੇ ਬਹਿ ਕੇ, चांद तू लेके आएगा तो। हैं, अजीब ड्रामा है, अजीब टीटो पार्टी है। हाँ जी, तो ये छिछोरपंती जो एक लाइन थी, पिकअप लाइन जो महाराज बोला करते थे, वो लाइन थी लाडली। <laughs> या, या चेक करो, महाराज की लाडली, क्या तुम महाराज की लाडली नहीं बनोगी? अब महाराज जी ने किशोरी से भी बोला होता है, महाराज जी बंद कमरे के अंदर दूसरी लड़की को भी यही बोल रहे होते हैं, तुम मेरी लाडली नहीं बनोगी।
अब पांव तले जमीन तब खिसकती है कि लड़की दरवाजे की चौखाट से छोटे सुराख से जब अंदर झांकती है तो महाराज जिस सुराख के अंदर छेड़छाड़ कर रहे होते हैं वो उसकी दीदी निकलती है, किशोरी की छोटी बहन। किशोरी दरवाजे को धक्का मार अंदर घुस, बेटी का अपना बहन का हाथ छुड़ा, दूर भागते हुए उसको बाहर धकेल देती है और महाराज को कहती है, अच्छी महाराज, मैं तो आपको भगवान समझ के मजे देती रही, आप तो साधारण पुरुष निकले, इससे अच्छा तो था मैं मंगेतर के पास रहती, उस बेचारे को तो मैंने हाथ नहीं लगाने दिया, आपको मैंने सब कुछ करने दिया, ये मामला तो गलत है। थू था करके वो चली जाती है। मगर पूरी मूवी के अंदर महाराज को मुतमईन ठंडा यख बर्फ में लगा हुआ बेगैरत दिखाया गया। यानी मजाल है कि लोग कुत्तों की तरह महाराज को दलील करते हों, महाराज अपने चेहरे से मुस्कुराहट हटाते हों। अब मुझे समझ आती है कि जब ये अपने देवी देवताओं की मूर्तियां बनाते हैं तो उसको मुस्कुराता हुआ क्यों रखते हैं। अब मुझे समझ आती है। देखें भाई, आपने ही कहा था कि बॉलीवुड बड़ा अच्छा होता है, सनातनियों ने हमें बताया था ना जी, फलां मूवी देखो, फलां देखो, आदि पुरुष देखो, हाँ जी, पर अब हम जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं, फिर हमें समझ आ रही है। वो जनाब मुस्कुराता रहता है। इंतहाई घटिया किस्म की इसमें जनाब स्वामी साहब का करेक्टर उसने पूरा, महाराज ने पूरा निभाया है। शक्ल से ही आपको पता चल जाएगा, शक्ल से ही। ये देखें ना, ये देखें, ये देखें, ये देखें, आपको शक्ल से ही पता चल जाएगा कि ये घटिया किस्म का आदमी इन्होंने डाल। ओहो सॉरी, गलत तस्वीर आ गया है, वैसे ये भी यही। अच्छा ये, ये देखें जरा, ये देखें जी आपकी स्क्रीन पर देख लिया जी, शक्ल देख लें। तो पूरा वो बंदा करेक्टर के अंदर आया, पूरा वो बंदा करेक्टर के अंदर। अब आगे क्या होता है, आगे चलते हुए स्टोरी यूं भागती है कि लड़की जब राज खुलता है तो लड़की को लगता है कि शायद मैंने बहुत खतरनाक काम कर लिया है, और लड़की समझती है कि माफी के दरवाजे शायद मुझ पर बंद हो चुके हैं, तो वो एक खत लिखती है और सुसाइड कर लेती है। इस गम के अंदर मूलजी तड़प उठता है और वो सोचता है कि उसको क्या मामला करना चाहिए। इतने में उसको हवेली के पास एक लड़की दिखाई देती है जो गर्भवती है, जिसका भाई हवेली पर लेकर आया था। क्यों हवेली पर लेकर आया था और क्यों गर्भवती थी? क्योंकि महाराज ने उसको भी अपनी लाडली बनाकर चरण सेवा के अंदर उसके चरणों को कंधे पर रखकर सेवा की थी। जी, यानी चरण सेवा को आप इस तरह भी समझ सकते हैं।
उस चक्कर में वो गर्भवती हो गई। अब स्वामी साहब महाराज जी कहने लगे कि गर्भवती हो गई हो, हमने चरण सेवा करनी होती है, इस बच्चे को गिराओ। उसने कहा बच्चा आपका, मैं तो ना गिराऊंगी। महाराज बाकायदा उस लड़की को कत्ल करने का प्लान करते हैं और उसको एक लड्डू खिलाते हैं जैसे लड्डू के अंदर जहर होता है। खैर बहरहाल वो लड़की मरने से किसी तरीके से बच जाती है और केस चलना शुरू होता है अखबारों के थ्रू। मूलजी को एक पत्रकार दिखाया है जो अपनी फियांसी की खुदकुशी के बाद महाराज के पोल जो कि हवेली में गंद मचाया जा रहा है सनातन धर्म की बेस पर, उसके पोल पट्टी खोलना शुरू करता है। ये बात इस कदर फैलती है कि ओरिजिनल अखबार से निकाल दिया जाता है और एक स्ट्रगल दिखाई हुई है मूलजी की। मूलजी की एक हैवी स्ट्रगल दिखाई है कि कैसे वो रास्त गुफ्तार से हटकर सत्या प्रकाश नामी एक मैगजीन शुरू करता है, उसको जलाया जाता है, कैसे उसकी लाइफ थ्रेट की जाती है, कैसे उसको मारने की कोशिश की जाती है, कैसे उसके गवाहों को मारने की कोशिश की जाती है। खैर चलते चलते महाराज जब किसी तरह का भी कोई जंतर मंतर नहीं कर पाता, किसी तरह का भी, तो महाराज डेफेमेशन का केस करता है अदालत में, मानहानि का। वो डेफेमेशन का केस बनता है Mahraj Libel Case की बेस। अब आपको समझ आएगी। तो वो कृष्णदास मूलजी के ऊपर यह आरोप लगाता है कि इसने मानहानि की है, मुझे डिफेम किया है, मुझे डैमेज किया है, उसकी कंपनसेशन या उसको, उस डैमेज को रिकवर करने के लिए पचास हजार का जुर्माना करता है। उस समय पर पचास हजार यूं समझ लें जैसे पचास करोड़, ठीक है, अगर आप आसान लफ्जों में समझना है, या पांच करोड़ या दस करोड़, इस तरह करके कुछ बड़ी रकम समझ लें इंडियन रुपीस में, पचास हजार का जुर्माना करता है। सब लोग कहते हैं कि तुम पत्रकार हो, अदालत के अंदर सबूत चलते हैं, गवाह चलते हैं, विटनेस चलते हैं, तुम्हारे पास वो नहीं है, तुम तो केस हार जाओगे, केस वापस ले लो। वो डट जाता है। इसी असना में महाराज को यह दिखाया कि वो हर सूरत ये कहता है कि अगर कृष्णदास मूलजी मेरे पास आकर माफी मांग ले तो मैं इस केस को खुद ही वापस ले लूंगा। मगर मूलजी वहां टेढ़ा दिखाया, मूलजी का भी सर फिर जाता है क्योंकि उसकी मंगेतर ने खुदकुशी की होती है और मूलजी ने खुद देखा होता है कि स्वामी ने कितनी औरतों के साथ ये रासलीला मचाई है। खैर केस चलता है, तारीख आती है, अदालत के अंदर ये पेश किया जाता है। और मैं ऑनेस्टली आपको बता दूं, ये ऑथेंटिक रिपोर्ट्स हैं, मैं अभी आपके साथ आर्टिकल शेयर करूंगा, ऑथेंटिक रिपोर्ट्स हैं।
वैष्णव मत के पुष्टि मार्ग के महाराजाओं की गोरों के यहाँ इतनी पावर थी, इतनी पावर थी कि ये जो जेजे नामी महाराज है ना, जेजे नामी महाराज वैष्णव मत का, इस बंदे ने लंदन से बाकायदा ये नोटिफिकेशन जारी करवाया हुआ था कि अदालत में कोई भी कभी वैष्णव मत के स्वामी महाराज को नहीं बुलाया जाएगा। और वैष्णव मत के मानने वालों के साथ ये शर्तें आयद की गई थी, कंडीशंस थी कि कभी कोई वैष्णव मत के खिलाफ केस नहीं करेगा वैष्णव मानता हुआ। अगर किसी ने महाराज के खिलाफ केस किया उसको बरादरी से निकाल दिया जाएगा, एक्सकम्युनिकेट किया जाएगा और उसका जुर्माना खुद वैष्णव मत के संप्रदाय जो लोग हैं जो इसको मानते हैं उनके ऊपर इसका सारा का सारा वजन पड़ेगा। ये मैं आपको आर्टिकल दिखाऊंगा अभी, ये बाकायदा नोटिफिकेशन करवाया था। यही वजह है कि उस मूवी के अंदर इस पावर को दिखाया गया है। Mahraj Libel Case के अंदर बॉम्बे सुप्रीम कोर्ट में जब महाराज जेजे की एंट्री होती है, उस एंट्री को देखकर गोरे भी चौंक जाते हैं और कटहरे में खड़ा होने की बजाय महाराज जेजे को एक बड़ा तख्ता और बड़ा एक जनाब स्थान दिया जाता है, सीट, जिसमें बैठकर जनाब वो टांग पे टांग रख के अदालत के सामने बैठ के बात करता है। इससे आपको पता चल सकता है कि इवन गोरों की मौजूदगी के अंदर वैष्णव मत के महाराजाओं स्वामियों की क्या पावर थी और वो दंगे कराने की धमकियां देकर कैसे लंदन से नोटिफिकेशन जारी करवाया करते थे कि कभी भी वैष्णव मत के महाराजों को अदालत में पेशी देने की कोई आवश्यकता और कोई मजबूर नहीं किया जा सकता। They, that, that's not mandatory that they have to present in front of the court or face trial personally. उनकी तरफ से कोई भी बंदा आके कर सकता है। ये पावर थी। ठीक है जी। अब मूल जी ने दे दिया डंडा, उसने कहा मैं तो केस लड़ूंगा। अदालत में पहुंच गए, इसने मानहानि का केस शुरू किया। सबसे बड़ी समस्या मूलजी के सामने Mahraj Libel Case में थी गवाह, क्योंकि इतने पावरफुल थे कि लंदन से अगर नोटिफिकेशन जारी हो सकता है तो you can imagine कि जो वैष्णव मत वाले लोग थे उन पर क्या बीतती होगी। कोई गवाही देने के लिए सामने नहीं आया, कोई आता उसको मार दिया जाता, कोई आता उसको थ्रेट कर दिया जाता, उसको हटा दिया गया, सबको हटा दिया गया, कोई गवाह नहीं बचा। करते करते बड़ी कमाल का एक ट्विस्ट आता है और ये जेन्युइन है। ये लाइबल केस की पूरा सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट पीडीएफ के अंदर मौजूद है, इसको आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं।
उस केस के अंदर ट्विस्ट ही आता है कि जो इसका पर्सनल फिजिशियन होता है डॉक्टर, वो सामने आ जाता है। वो आकर कहता है कि कुछ अरसा पहले इसको एक बीमारी है जो इसके प्राइवेट पार्ट के ऊपर, पीनस के ऊपर बीमारी हुई है, और वो बीमारी सिर्फ इसलिए होती है कि अगर आप मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स के साथ सेक्स करते हो, मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स आपके हों, तब आपको वो बीमारी होती है। वो फिजिशियन ये क्लेम करता है। इसका मतलब ये होता है कि जो मूलजी ने महाराज के ऊपर केस किया था वो स्ट्रांग होता जाता है, यानी जो मानहानि के आरोप लगे थे उन आरोपों को एक डॉक्टर सिद्ध कर रहा था मेडिकल बेस पर। और याद रखना चाहिए कि किसी भी केस में जो कि कोर्ट में चलता है उसमें मेडिकल डॉक्टर बहुत ऑथेंटिक विटनेस माना जाता है, वेरी स्ट्रांग विटनेस, कि अगर कोई मेडिकल डॉक्टर खड़ा होकर कोई बात कर देना, उसकी वर्थ और वैल्यू अलग होती है मॉडर्न जुडिशरी सिस्टम के अंदर, या एटलीस्ट गोरों के यहाँ। जब एक डॉक्टर ने बात की तो जज हिल गए। जज ने कहा कि अगर ये मामला है तो, उसने कहा नहीं, वो बहाना करने लगा ये बीमारी नहीं थी, ठीक है, दूसरी बीमारी थी, डॉक्टर को गलती लगी है। उसने कहा किसी इंडिपेंडेंट डॉक्टर से आप इसकी जांच करवा लें, अगर मैं गलत हूं तो जो मुझे निकाल दीजिएगा। <coughs> वो डर जाते हैं। ऐसी सूरत में जब गवाह वगैरह तकरीबन 33 के करीब गवाह थे, टोटल 33 के करीब, ठीक है, 33 जो ओरिजिनल Mahraj Libel Case है उसमें करीबन 33 के करीब विटनेसेस थे जिनकी जांच पटक की गई थी, और उनमें कई जगह पर पीछे लोग हटे, कई सामने आए। हुआ कुछ यूं कि मूलजी ने एक जज्बाती तकरीर की है इस मूवी के अंदर, जो सारा सिस्टम दिखाया गया है, जो कि ओरिजिनल केस की नहीं है, ये बाद में मोनोलॉग तैयार किया गया था जो मूलजी ने तकरीर की, क्योंकि उस सारे के सारे क्लाइमैक्स के अंदर सनातन धर्म का जो पोल खुला था उसको कवर करने की कोशिश करना थी। इसी तरीके से वैष्णव मत पर्टिकुलरली पुष्टि मार्ग के साथ जो कुश्ती मार्ग दिखाई गई थी और नंगा किया गया था, उसको रिकवर करना जरूरी था, वरना इस संप्रदाय के बड़े-बड़े लोग इस वक्त भड़के हुए थे। तो उनको ठंडा करने का तरीका यह था कि एंड में चंद डायलॉग्स ऐसे डाले जाएं जिससे बैलेंस किया जाए कि हम ऐसे पापियों और दुष्ट कर्मियों के खिलाफ हैं, ना कि हम सनातन धर्म के। ये चीज थी कवर करने के लिए। केस खत्म होता है और मामला कहीं और निकल जाते हैं। खैर, मैं अब मैं कोशिश करता हूं, एक मिनट जरा मुझे दीजिएगा, मेरी आवाज उम्मीद है आती रहेगी। अ, एक मिनट जरा रुकिएगा, मैं एक आर्टिकल है जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, ठीक है जी। अ, मेरे ख्याल से मुझे हिस्ट्री से निकालना पड़ेगा।
एक मिनट दीजिएगा, मुझे हिस्ट्री से निकालने दे जरा, क्योंकि वो आर्टिकल बहुत ज़रूरी है, वो आपको काफ़ी मदद देगा इसको समझने में, इस केस की थोड़ी सी डिटेल को। मैं कल ही उस आर्टिकल को पढ़ा था। हम्म। हम्म, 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 हम्म। एक मिनट जरा। ओके, ये मिल गया जी, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया। अब चल जाए सही है जी। आ, मेरी आवाज आ रही होगी। मैं इसको यहाँ पर प्राइवेट चैट में डालता हूँ और फिर एक राज आपके सामने मैं रखूंगा, एक और राज, उस पर मैं मुसलमानों को सेपरेट एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, सेपरेट मुसलमानों को कि प्लीज, और सनातनियों को भी कि गौर से देख लें इस वीडियो के अंदर जो पैगाम दिया गया, प्लीज अपने आप को प्रसादों प्रसूदों से दूर रखिए, प्लीज, ठीक है। अपने अपने आप को प्रसादों प्रसूदों से दूर रखिए, क्योंकि प्रसाद इनके यहाँ किस तरीके परोसा जाता है आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूं। मैंने कॉपीराइट पै गया तो पै गया, मगर मैं आपको दिखाना चाहता हूं, दिखाना मैं जरूर चाहता हूं, ठीक है। कॉपीराइट अगर मुझे पड़ भी गया ना और उन्होंने अगर मुझे उतारने का ना कहा तो ये बड़ा अच्छा हो जाएगा। बस ये करें, उतारने का ना कह दें, उससे ले लें जो उन्होंने लेना है, मगर ये पब्लिक के सामने आना बड़ा जरूरी है। अब सुन लो मुसलमानों, हम मंदिरों के प्रसाद खाने से तौहीद की बेस पर तो रोकते ही रोकते हैं, मगर अब देख लो कि हाइजेनिक और मेडिकल रीजन की वजह से हम आपको क्यों रोकते हैं कि इनके मंदिरों के अंदर प्रसाद कैसे तैयार किए जाते हैं, कितने अनहाइजेनिक तरीके से तैयार किए जाते हैं, और ये अंधभक्ति के अंदर हमें ठूंसने की कोशिश करते हैं।